आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, हमारा क्वेश्चन है express each of the following rational numbers in its standard form. Okay, so हमें नंबर दिया गया है 299 डिवाइड बाय माइनस 161। ओके, अगर हम हमारा न्यूमरेटर यहाँ पे पॉजिटिव है एंड डिनोमिनेटर क्या है नेगेटिव, सो ये plus into minus is minus, so ये ओवरऑल वैल्यू हो जाएगी minus of 299 divided by 161। Okay okay so now अगर हमें इसे स्टैंडर्ड फॉर्म में चेंज करना है तो हम क्या करेंगे, इसके न्यूमरेटर को एंड डिनोमिनेटर का एचसीएफ निकालेंगे एंड इन दोनों को उसके एचसीएफ से डिवाइड कर देंगे। ओके, सो अगर हमें यहाँ पे एचसीएफ निकालना है 299 एंड 161 का, so highest common factor that is HCF of 299 and 161 is, ऐसा कौन सा नंबर है जो दोनों को डिवाइड करता है, वो है 23। ओके, बिकॉज 23 अगर हम 299 को 23 से डिवाइड करेंगे तो वो देगा 13 एंड 161 को 23 से डिवाइड करने पे 7 आएगा। सो एचसीएफ है हमारा 23। ओके, सो अगर हमें स्टैंडर्ड फॉर्म निकालना है, फॉर द स्टैंडर्ड फॉर्म हमें क्या करना है, minus common 299 divided by 23 and denominator में भी 161 डिवाइडेड बाय 23। सो हमारा यहाँ से जो आंसर आएगा वो होगा minus of 299 divided by 23 is 13 and divided by 161 divided by 23 is 7। And हम देख सकते हैं हमारा 13 एंड 7 दोनों क्या है, प्राइम नंबर्स, दैट मीन्स इनका कोई और फैक्टर नहीं हो सकता। सो, हमारा जो स्टैंडर्ड फॉर्म होगा वो होगा minus thirteen by seven. So this is our final answer. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।